हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं fish aquarium और कई प्रकार के हम fish यहाँ पे देखने वाले हैं और fish के लाइव वीडियो भी हम देखने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। दोस्तों, आप यहाँ पे जो fish देख रहे हैं ये शार्क fish है और ये शार्क fish काफ़ी बड़ा हो जाता है, पर अभी ये छोटा है। तो आप देख सकते हैं ये fish काफ़ी सुंदर होता है और काफ़ी डरावना भी होता है। इसकी जो साइज़ होती है वो काफ़ी बड़ी हो जाती है। और यहाँ पे कई सारे कई प्रकार के fish है। हम सब fish एक एक करके देखने वाले हैं और fish के नाम भी यहाँ पे हम बताने वाले हैं। और घर पे आप कौन सा fish ला सकते हैं, कौन सा बेटर है, कौन सा अच्छा होता है, ये भी इस वीडियो में हम जान लेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये कितने अच्छे से डेकोरेट किया है। और आगे हम देखने वाले हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो शार्क fish है और ऊपर के साइड जो fish है वो एंजल fish है यहाँ पे। तो आगे हम देख सकते हैं कई प्रकार के छोटे-छोटे यहाँ पे fish है। aquarium में बहुत सारे टाइप के fish होते हैं। आप घर में कौन सा भी fish ला सकते हैं। वैसे तो fish में बहुत सारे नए जनरेशन के fish अब अवेलेबल होते हैं और बहुत सुंदर भी fish होते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं बहुत नए-नए टाइप के fish अवेलेबल है। और घर में जब हम fish aquarium fish tank लगाते हैं तो जो नया जनरेशन का fish होता है, नए नए आए हुए fish होते हैं, ज़्यादातर लोग वही पसंद करते हैं, वही घर पे टैंक में रखते हैं। इससे टैंक की जो खूबसूरता बढ़ती है और घर में भी अच्छा दिखता है। तो ज़्यादातर बच्चों को बहुत fish पसंद होते हैं, तो आप भी ज़रूर घर पे fish tank लगवा लीजिए। तो इससे फ़ायदा ये होता है, fish tank की जो, जो जगह होती है वो एक ही स्थान पर रखे। और इसका सबसे ज़्यादा अच्छा फ़ायदा ये होता है कि हमारे घर में बच्चे होते हैं, वो ज़्यादा गुस्सा करते हैं या तो बड़े लोग ज़्यादा गुस्सा करते हैं, तो जब भी हम गुस्सा करते हैं तो दो मिनट के लिए हम fish tank के पास जब बैठते हैं और fish को देखते हैं तो इससे ये फ़ायदा होता है कि जो हमारा गुस्सा होता है उस पर बहुत कंट्रोल आता है और हम जैसे fish होते हैं एकदम से शांत पानी में रहते हैं, उसी तरह से हमारा दिमाग भी एकदम शांत होता है और हम पहले जैसा अच्छे से बिहेव करते हैं। इसका भी ये बहुत बड़ा फ़ायदा है। बहुत ज़्यादातर लोग इसे घर में रखते हैं, fish tank घर में लगाते हैं।
और वैसे तो fish हमारे घर में होते हैं तो ये भी अच्छा रहता है। घर में सब छोटे बड़े खुश रहते हैं और कोई एक ऐसा लगता है हम लोगों को कि हमारे अलावा घर में और कोई है जो fish रहते हैं और कोई लिविंग थिंग्स हमारे घर में रहती है ऐसा लगता है। इसीलिए ज़्यादातर लोग fish भी घर पे रखते हैं या कोई एनिमल पेट घर में पालते हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद आप सभी का।